नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Monocef -o Cv Syrup के ऊपर। अरिस्टो कंपनी का ये आता है और इस सिरप का इस्तेमाल जो दो महीने से ऊपर के बच्चे होते हैं उनके लिए किया जाता है। उनको यदि इन्फेक्शन हो, गले का इन्फेक्शन हो, बैक्टीरिया का कोई सा भी इन्फेक्शन हो, कान का इन्फेक्शन हो, उसके बाद सर्दी खांसी की जब सिचुएशन बनती है और मुख्यतः बैक्टीरिया का जो इन्फेक्शन होता है उसके लिए उपयोगी होता है, लेकिन इसका इस्तेमाल आपको डॉक्टर की पसंद के बाद ही करना चाहिए। बिना डॉक्टर की सलाह के आपको किसी भी दवाई का उपयोग नहीं करना चाहिए। वीडियो केवल जानकारी के लिए है, उम्मीद है आपको पसंद आएगा। देखिए, एक सौ संतानवे रुपये की इसकी एमआरपी है और इसमें जो कंटेन है, जो दवाई है, वो सिपोडॉक्सिम है और पोटेशियम क्लेविनिएट है। तो हंड्रेड और बासठ दशमलव पाँच यानी सौ एम जी और बासठ दशमलव पाँच एम जी दोनों के कंपोजिशन है। इसका इस्तेमाल देखिए ये है कि ये पाउडर फॉर्म में है और ये जो डिस्टिल वाटर दिया गया है ये इसमें मिलाने का होता है। पूरा आप इसमें डिस्टिल वाटर को मिला दीजिए और फिर अच्छे से शेक कर लीजिए। और ये जो आपने सस्पेंशन बनाया है इसका इस्तेमाल आपको सात दिनों के अंदर करना है। इस जो सिरप बनता है उसको फ्रीजर में नहीं, फ्रिज में रखने का होता है और सात दिन के बाद आप इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। देखिए, इसका जो डोज है वो फाइव एम जी पर के जी है, यानी दस किलो का यदि बच्चा है तो टू पॉइंट फाइव एम एल दिन भर में लेना है, चौदह किलो का बच्चा है तो साढ़े तीन एम एल लेना है, अट्ठारह किलो का ऐसे ही साढ़े चार एम एल हो जाएगा और बीस के जी का यदि है तो पाँच एम एल लेने का है। तो इस तरह से इसका डोज जो है वो निर्धारित होता है और डॉक्टर के निर्देशानुसार डोज जो है लेना चाहिए। साइड इफेक्ट में यही है कि इसको लेने के बाद यदि उल्टी की शिकायत हो, गैस बनने लगे, चक्कर आने लगे, मिचली आने लगे या कोई भी ऐसे सिम्टम्स हो जो आपने पहले ना देखे हो अपने बच्चे में और वो दिखाई देने लगे, तो समझिए कि इसका साइड इफेक्ट जो है वो शुरू हो चुका है, तुरंत आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। इसके बाद ये है कि इस सिरप का इस्तेमाल आपको थोड़ा सा क्या है, जैसे बच्चा कुछ खा ले या फिर दूध वगैरह ले ले, उसके बाद आप देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन में काफ़ी उपयोगी होता है। यदि बुखार वगैरह हो गया हो और टाइफाइड की यदि सिचुएशन आ गई हो तो उस कंडीशन में भी उपयोग उपयोगी होता है। और अच्छी कंपनी है अरिस्टो और इसका इस्तेमाल आपको आ, करने से पहले एक बार फिर बता रहा हूँ, डॉक्टर की सलाह जो है वो बहुत ज़रूरी होती है। तो Monocef -o Cv Syrup जो कि एक एंटीबायोटिक है और इसका इस्तेमाल किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन, विशेषकर बैक्टीरिया का जो इन्फेक्शन होता है उसमें उपयोगी होता है। और जब आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो बच्चा जो है वो शीघ्र स्वस्थ हो जाता है। तो छोटी सी जानकारी, छोटा सा वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।